Meerut नगर निगम के तिरालीस वार्डों से कूड़ा नहीं उठ रहा है, चूंकि इन तिरालीस वार्डों का जो जिम्मा है वो बीवीजी प्राइवेट कंपनी को दिया गया है और यहाँ के जो चालक और परिचालक हैं उनको वेतन नहीं मिल रहा है लंबे समय से। और देखिए किस तरीके से आंदोलन की राह पर है, यहाँ ये लोग हड़ताल करके बैठ गए हैं। यहाँ पर बाकायदा जो धरना है वो इनकी तरफ से दिया जा रहा है और इसकी वजह से यहाँ जो तिरालीस वार्ड हैं, करीब एक लाख से ज़्यादा ऐसे घर हैं कि जहाँ से जो कूड़ा है वो फिलहाल नहीं उठ रहा है। हर बार जब भी वेतन का वक्त आता है तो कर्मचारियों को सिर्फ आश्वासन दिया जाता है और इन लोगों को वेतन नहीं दिया जाता और हर महीने, हर डेढ़ दो महीने में लोगों को जो हड़ताल है वो यहाँ पर करनी पड़ती है। अब इनकी हड़ताल की वजह से यहाँ पर कई घर ऐसे हैं कि जिनसे कूड़ा नहीं उठ रहा है, तमाम इलाके ऐसे हैं कि जिससे लोगों को तमाम परेशानियों का और दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन नगर निगम के अधिकारी बीवीजी कंपनी पर सख्त कार्रवाई के लिए कह देते हैं, लेकिन बीवीजी कंपनी इनकी सुनती नहीं है। इन लोगों से हम बातचीत कर लेते हैं। ये बताइए, कब से वेतन नहीं मिल रहा?
जी दो महीने हो गए।
अच्छा, क्या कह देते हैं?
भाई कहते हैं आ जाएगी सैलरी, आश्वासन दे देते हैं।
अच्छा,
क्योंकि आ जाएगी, गाड़ी निकालो गाड़ी निकालो, यूँ कह देते हैं।
तो अब हड़ताल कर दिया आपने?
अब हड़ताल करी, दो दिन से धरने पे बैठेंगे, अगर सैलरी नहीं आएगी तो दो दिन हो गए हमें वैसे, अगर नहीं आएगी तो फिर कल भी बैठेंगे।
अच्छा, झुकेंगे नहीं?
नहीं झुकेंगे नहीं बिल्कुल भी। अब।
अच्छा, झुकेंगे नहीं। देखिए कुछ और लोग हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। आप ये बताइए, कितनी दिक्कत, कितनी परेशानी हो रही है?
बहुत दिक्कत हो रही है घर में हमारे, बहुत परेशानी हो रही है। इस कंपनी का तो कुछ पता ही नहीं है।
अच्छा
इसे क्या हो तो नोटिस बना कर दे देगा हाँ।
अच्छा अच्छा, नोटिस दे दिया जाता है।
सर हमें धमकी दी जाती है, बाहर निकाल दिया जाएगा। हमारे बच्चे घर में बैठे हुए हैं स्कूल से, नहीं है आटा घर में, क्या करेंगे? ये समस्या बीवीजी कंपनी में जब से हम निगम से इधर आए हैं, बहुत परेशानियों के साथ में वेतन करने के लिए करते हैं तो कंपनी वाले हर कोई भी आता है तो वही हमसे बदतमीजी से बोलता है।
परेशानी बहुत
हमारे को सूरजकुंड वाहन डिपो से इधर से कवेले पे बनाई गई है सर, ना धूप के लिए छत है ना पानी है, सुबह से पानी भी नहीं मिला उधर के लिए। आप जाके देख सकते हैं कवेले पे साहब।
बहुत परेशानी है आपकी आंखों से तो
बिल्कुल जी।
कीचड़ हो जाती है बारिश पड़ने पर।
बहुत परेशान है आप?
जी बिल्कुल परेशान है सब। बोल।
हाँ, वाकई देख रहे तो आवाज़ रुंध गई, मतलब बोल भी नहीं पा रहे हैं। वाकई दिक्कत, दो महीने से वेतन नहीं मिल रहा, तो हमने तो देखा अक्सर आप हर दूसरे महीने हड़ताल करते रहते हैं।
एक तो जी, एक तो हमारा वेतन ही बहुत ज़्यादा है, मुश्किल से आठ से नौ हज़ार रुपये हमारा वेतन है और इसमें घर चलाना बहुत बड़ी बात होती है। इसमें कि हमारे छोटे छोटे बच्चे भी हैं जिनका हम लालन पोषण तो ठीक से कर नहीं पाते और खाना भी उन्हें ठीक से नहीं खिला पा रहे हैं इसमें, तो आगे के लिए हम क्या करेंगे? और जिसमें हम भाई एक फर्म में काम कर रहे हैं, अगर उसी से हम नहीं कहेंगे कि हमें वेतन समय पर दो तो हम क्या करेंगे? आत्मदाही करेंगे और क्या करेंगे हम बताइए। इतनी ज़्यादा दिक्कत परेशानी है कि हम बस क्या कहें, किसी आटा चीनी तेल मांगने के लिए तरस रहे हैं बिल्कुल भी हम, हैं। किराने की दुकान पे जाते वो हमें भगा देता है। बताओ, बच्चों की फीस नहीं जाती हमारे, पढ़ाना इतना मुश्किल हो रहा है, क्या करें हम? हम इंसान नहीं हैं, हम जानवर हैं क्या? ये बंधुआ मजदूर हैं हम, बताइए आप, हैं? इतना गंदा काम कर रहे हैं हम।
मेरे बारह तारीख को मेरे बच्चों का ट्यूशन से नाम काट दिया गया कि फीस लाओगे, उसकी कॉपी पे लिख दिया फीस लाओगे तो मैं पढ़ाऊंगी, नहीं तो नहीं पढ़ाऊंगी। और अभी शनिवार में मेरे बच्चों की डायरी में स्कूल मैडम ने नाम काट कर लिख दिया कि फीस जमा करो तभी ये पेपर में बैठेंगे, नहीं तो अपने घर बैठाओ इन्हें, घर पे पढ़ाओ। मैंने कहा मैम सैलरी आ जाएगी, तो उन्होंने बोला कि हर बार का नवरा यही नाटक होता है, तुम्हारी सैलरी नहीं आती। बताओ मेरे बच्चे कहाँ पढ़ेंगे?
मेरे बच्चों के घर में खाने को नहीं है, कुछ नहीं है, मेरे घर में आटा नहीं है, मैं किससे मांग के लाऊं? कौन देगा मुझे?
कौन देगा इन्हें? देखिए, परेशानी लोगों की वाजिब है कि अगर दो महीने तक वेतन नहीं मिलेगा तो परेशानी क्या होगी। ये तस्वीर देख लीजिए, ये सूरजकुंड की डिपो है। देखिए, ये लोग दो दिन से यहाँ हड़ताल पर हैं, आज दूसरा दिन इनकी हड़ताल का है और सीधा कह रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए जब तक वेतन नहीं मिलेगा ये लोग अपनी हड़ताल खत्म नहीं करेंगे। देखिए, तमाम ये डोर टू डोर कूड़ा उठाने वाली जो तमाम गाड़ियां हैं उन गाड़ियों को यहाँ पर डिपो में खड़ा कर दिया है। ये लोग हड़ताल पर बैठ गए हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि शहर के तमाम ऐसे जो तिरालीस वार्ड हैं उन तिरालीस वार्डों से कूड़ा नहीं उठ रहा है। चूंकि जब ये गाड़ियां ही डिपो से बाहर नहीं निकलेंगी तो यहाँ से जो कूड़ा है वो नहीं उठेगा। इन लोगों को तमाम परेशानी, तमाम दिक्कतें हैं। लेकिन सवाल यही उठता है कि जब नगर निगम के अधिकारी लगातार बीवीजी कंपनी को फटकार लगा रहे हैं तो फटकार लगाने के बाद इनका वेतन देर से दिया क्यों जा रहा है? बहरहाल सवाल बहुत हैं, उनके जवाब मिलने बाकी हैं। लेकिन इतना जरूर है कि इन जो चालक और परिचालक हैं इनकी परेशानी वाजिब है कि जब काम करते हैं तो समय से वेतन मिलना चाहिए, लेकिन इनकी हड़ताल की वजह से जिन तिरालीस वार्डों से कूड़ा नहीं उठ रहा है लोग परेशान हैं। आखिर उनके सवालों का जवाब कौन देगा? वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।